Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ 2017 के इंग्लिश पेपर की grammar. तो वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख लीजिए, सबसे पहले ये हमारी Class 12th का 2017 का इंग्लिश का पेपर है, ठीक है। हायर सेकेंडरी यानी कि 12th class होती है, 2017 का ये पेपर है इंग्लिश का, ठीक है। पहले 100 मार्क्स का आता था, अब आपका जो पेपर आएगा वो 80 मार्क्स का आएगा, ठीक है। तो ये पूरा पेपर है, लेकिन हम डायरेक्टली चलते हैं सेक्शन सी की तरफ, जो कि हमारा grammar का पोर्शन है। और grammar जो है वो चेंज नहीं होती, grammar का जो टॉपिक है वो कभी चेंज नहीं होता है। बुक चेंज होती है, बुक चेंज हो गई है, पहले बुक दूसरी चलती थी, अब कुछ और चल रही है, एन सी ई आर टी की अब बुक्स आपकी चल रही हैं, लेकिन grammar का लेवल वही है। इस तरह से grammar आपके 2023 के एग्जाम में पूछी जाएगी। ये रहा हमारा सेक्शन सी, जो कि grammar का पोर्शन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 है। तो सबसे पहले हम इसके फ्लैप्स को समझेंगे, इसके बाद हम इसके do as directed को भी समझेंगे, ठीक है। आप भी हमारे साथ में प्रैक्टिस करते जाइएगा। तो ये रहा हमारा first question, my brother is engineer, article, article a an the आपको बताना है, तो जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर क्या होता है। इसका बच्चों राइट आंसर होगा an. My brother is an engineer. Engineer क्यों होगा? क्योंकि देखो साउंड यहाँ पे ई का आ रहा है, वाउल साउंड आ रहा है, इसलिए एन राइट आंसर होगा। ईजी है, बन जाएगा आपसे एन इंजीनियर। चलो सेकंड वाला देखो, did you buy sugar from the shop, interrogative sentence है, ऑप्शन हमारे सामने ओनली 2 है, एनी या सम। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एनी। अब एनी क्यों होगा? देखो ये जो सेंटेंस है ये हमारा इंटेरोगेटिव है, डिड से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी लगा हुआ है। Did you buy any sugar from the shop, interrogative sentence में एनी का यूज़ करते हैं, एनी राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। I don't like of them, either या नीदर, इसका राइट आंसर होगा either. I don't like either of them, neither नहीं होगा क्योंकि देखो सेंटेंस ये निगेटिव है और जब सेंटेंस निगेटिव होता है तो उसमें नाइदर नहीं आता है, क्योंकि नाइदर में नॉट तो इंक्लूड होता है, तो डबल से नॉट थोड़ी ना आएगा। तो ये नाइदर है ना, तो नाइदर में नॉट लगा रहता है, इसलिए यहाँ पे आइदर लगाएंगे क्योंकि सेंटेंस निगेटिव है, ठीक है। I don't like either of them right answer होगा। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है you stop smoking, तो इसका राइट आंसर आएगा शुड स्टॉप। एडवाइस दी जा रही है, you should stop smoking, तो एडवाइस के लिए हम शुड का यूज़ करते हैं। राइट आंसर हमारा फोर्थ नंबर का है। फिफ्थ नंबर का we are going a match today, तो बच्चों इसका राइट आंसर बनेगा to play. We are going to play a match today, easy है, टू प्ले आएगा because going यहाँ पे यूज़ हो रहा है, तो यहाँ पे टू इन्फिनेटिव का यूज़ करेंगे। We are going to play a match today. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 9 की तरफ, जो कि हमारा do as directed का पहला क्वेश्चन।
रीअरेंज करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो कैसे बनेगा देखो, सबसे पहले सब्जेक्ट देखो, यहाँ पे राजू है तो फर्स्ट नंबर पे राजू, इसके बाद कैन का यूज़ करेंगे, राजू कैन, थर्ड नंबर पे आएगा राइट, इसके बाद आएगा फोर्थ नंबर पे विथ, फिफ्थ नंबर पे आएगा ईदर और सिक्स नंबर पे जाएगा हैंड। तो राइट आंसर बनेगा Raju can write with either hand. Raju दोनों में से किसी भी हाथ से लिख सकता है, लेफ्ट से भी लिख सकता है और राइट से भी लिख सकता है। Raju can write with either hand हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ, जो कि हमारा पैसिव वॉइस वाला ही मेक्स टी। पैसिव वॉइस में बनाना है तो देखो कैसे बनेगा। पहले हम लिखेंगे टी, और टी प्रेजेंट इंडेफिनिट का, इसलिए हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे इज, मेक की थर्ड फॉर्म में यूज़ करेंगे made, tea is made by he का हिम हो जाएगा, tea is made by him, ये राइट आंसर होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। He was very weak, he could not walk. To do का यूज़ करना है तो कैसे करोगे देखो, ही वॉज, इस वेरी को हटा के यहाँ पे लगा दीजिए टू और फिर लिख दीजिए weak, he was too weak, और यहाँ पे ही कुड नॉट को हटाकर आप यहाँ पे लगाइए टू और फिर लिख दीजिए वॉक, ये बनेगा he was too weak to walk. क्या करा ज़रा समझ लो एक बार। वेरी को हटाकर हमने टू का यूज़ कर लिया, इसके बाद वीक लिखा, फिर सब्जेक्ट से लेकर हमने नॉट तक के सेंटेंस को हटाकर टू लगा दिया, तो he was too weak to walk right answer हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। As soon as he close his eyes the telephone rang. No sooner का यूज़ करना है तो मैंने आपको नो सूनर का यूज़ करना भी सिखाया है, सब कुछ मैंने आपको सिखाया है, जो grammar यहाँ पर देखने को मिल रही है, रिपीट हो रही है, सब मैंने आपको सिखाया है। कैसे करेंगे देखो भाई, एज सुन एज को हटाकर नो सूनर का यूज़ करेंगे तो पहले हम यही करते हैं, हम लिख लेते हैं नो सूनर, नो सूनर, इसके बाद वाला सेंटेंस इंटरोगेटिव बना देंगे। तो he close his eyes past indefinite का है बिकॉज वी टू है, तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे डिड यूज़ कर लीजिए, did he close his eyes आ जाएगा, तो close his eyes, no sooner did he close his eyes, comma को हटाकर लगा दीजिए देन, है ना, देन द टेलीफोन रैंग, तो द टेलीफोन रैंग, ठीक है, no sooner did he close his eyes then the telephone rang, इस तरह से इसको हम नो सूनर देन से बना देंगे, ठीक है ना। एक बार फिर से समझ लो, नो सूनर देन का यूज़ करने के लिए एज सुन एज को हटाकर नो सूनर का यूज़ करते हैं, क्योंकि यही कहा जा रहा है use no sooner than in place of as soon as, तो यानी कि एज सुन एज के प्लेस पर नो सूनर देन का यूज़ करना है। तो हमने एज सुन एज को हटाया और हमने नो सूनर लिखा, और इसके बाद वाला जो सेंटेंस है इसको हमने इंटेरोगेटिव बना दिया टेंस के according, did he close his eyes. इसके बाद कॉमा था, कॉमे के प्लेस पर हमने देन का यूज़ कर दिया, बाकी सारी चीज़ें एज इट रही। समझ गए, बस यही तरीका है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ नंबर का he jumps a frog does, तो इसका राइट आंसर एज आएगा। He jumps as a frog does, वैसे कूदता है जैसे कि मेंढक। दे वर प्लेइंग फुटबॉल, क्या करना क्या है, change into simple present, simple present में चेंज करना है तो भाई वर हटा दो और आई एन जी हटा दो। दे प्ले फुटबॉल, ये प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस बन गया, ठीक है, दे प्ले फुटबॉल, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इस तरह से मैंने आपको 2017 का इंग्लिश का पेपर यानी कि इसकी grammar को एक्सप्लेन करा दिया है। इजी थी, आपसे समझ में आ गई होगी, आपको आ, समझ में आ गई होगी, बन गई होगी आपसे। इस तरह की क्वेश्चन आप <clears throat> खुद से भी कर सकते हैं, क्योंकि पहले से ही हम इस तरह की grammar को सोल्व करते आ रहे हैं, तो अब आपसे grammar बनने लगी होगी। और 2022 तक के पेपर तक की grammar सोल्व करते करते सारे क्वेश्चन के आंसर आपसे देखते साथ बनने लगेंगे, ठीक है। और 2023 में जब रियलिटी में आपके सामने पेपर आएगा तो वो भी आपसे बन जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.